हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं चालिस डिग्री से उपर रिकॉर्ट किया गया है मौसम विशेशक यूँके अनुसार अगले 24 घंटे में प्रदेश के उदैपूर कोटा और राज संभाग में प्री मानसुन बारिश का दौर शिरू होगा जो दीरे दीरे दूसरे संभाग में आगे बढ़ेगा ऐसे में 28 जून को भरतपूर जैपूर अजमेर संभाग में भी बारिश के साथ आकाशिय बिजली गिरने की आशंका है वहीं 29 जून को प्रदेश के उदैपूर कोटा अजमेर भरतपूर संभाग में भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है 27 जून को 22 भील वारा बुन्दी डुंगरपूरं उधेपूर और जालावार में बारिश की साहता काश ये बिजली गिरने की आशंका है 29 जून को अलवर बासवाड़ा बुंदी चितोरगर दोसा कोटा प्रताबगर रास्समन सवाय मादुपूर सिरोही टोक जालोर पाली में भारी बारिश के चेतावनी दी गई है पूर्वी राजस्तान से प्रवेश करेगा मानसून जैपूर मौसम केंदर के विग्यानिकों ने बताया कि बंगाल की खाड़ी से आने वाली पूर्वी हवा प्रभावी होने से मानसून के आगे बढ़ने की अनुकूल परसीतिया बन गई है ऐसे में 30 जून तक मानसून पूर्वी राजस्तान से प्रवेश कर सकता है वही मानसून के आगे बनने के साथ ही थंडर स्ट्रोम के साथ आकाश ये बिजली गिरने की भी आशंका बनेगी राजस्तान में अगले 3-4 दिनों में प्रवेश कर सकता है मानसून राजस्तान में 5 शेरों में 45 डिग्री पर पहुँचा है तापमान अजमेर में 42.5, वही 28, बीलवाडा में 42, 27.8, वनस्तली टोंक 42.428.4, जैपुर में 41.403.7, सीकर में 42 और 28 और कोटा में 42 वन यूंतम 30.5 डिग्री, उधैपुर में 41.4 वन यूंतम 29.6, बार्डमेर में 45.5 वन यूंतम 32 वही जोत्पुर में 45.3 वन यूंतम 30.9, साथ ही 27.7, नूंतम डुंगरपुर में 45.1, 29.6, नूंतम जालोर में 46.2, 30.8, नूंतम बासवाड़ा में 41.7 और नूंतम 30.2 और अलवर में 41.1, 24.7, नूंतम तापमान रिकॉर्ट किया गया जागरुक टीवी के लिए जैपुर से खास रिपोर्ट